Hello friends, how are you? I think all are good. So let's start new updated videos. कि जिन जिनका biometric वेरिफिकेशन नहीं हो पा रहा है उनकी क्या प्रोसेस होगी, और उसके साथ साथ अगर बायोमेट्रिक्स वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो जाता है तो क्या इसके लिए कोई मैसेज आता है, इन सभी को जानें, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन students के माइंड में अराइज हो रहे थे और बार बार कैंडिडेट्स के मैसेज आ रहे थे, तो हमने सोचा क्यों ना वीडियो के माध्यम से ही अच्छी तरह से बताया जाएगा। तो सबसे पहले तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर subscribe कीजिएगा, क्योंकि जो आपकी क्वेरी है वो हर एक यहाँ पे सोल्व की जाती है। तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करना और अपने फ्रेंड्स में ज़रूर share करना, इतना तो बनता ही है। तो जानते हैं इन सभी प्रोसेस के बारे में। तो देखो, biometric वेरिफिकेशन नहीं हो पा रहा है तो उसकी आगे क्या प्रोसेस होगी। पह-, जैसा कि 2019 में हुआ था, क्योंकि सेम सिचुएशन हमारे साथ भी हुई थी, तो हमारा biometric वेरिफिकेशन रोहतक वेस्ट कॉलेज वेस्ट स्कूल में हुआ था, वहाँ पर हमारा जो है बायोमेट्रिक्स नहीं हो पाया था, मैच हो ही नहीं रहा था। बहुत टाइम जो है दो, टू या थ्री टाइम्स गए थे हम, जितने दिन उन्होंने दिए थे तो हम गए थे कि भाई हो जाए, आगे कहीं कुछ ना जाना पड़े, रिजल्ट्स में दिक्कत ना आए, लेकिन यहाँ पे हमारा नहीं हो पाया। तो रिजल्ट्स डिक्लेयर कर दिया गया था और रिजल्ट्स में हमारा रिजल्ट्स आ रहा था आर एल वी, यानी कि result late due to verification. फिर इन कैंडिडेट्स को भिवानी बुलाया गया था और हमने सोचा था कि भाई ऐसे एक दो ही कैंडिडेट्स हो गए, जी नहीं, ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स थे, ठीक है, जिनको वहाँ पे बुलाया गया था। तो वो अदर सोर्स अपने आप निकालेंगे, वहाँ पर हमारा आधार कार्ड के साथ थंब इम्प्रेशन मैच किया गया था, वो भी उस टाइम पे नहीं हो पाया। भिवानी बोर्ड भी हमें दो बार जाना पड़ा था, ठीक है, और दूसरी बार भी हमें श्योरिटी नहीं थी कि भाई हो पाया है या नहीं हो पाया, बट उन्होंने कहा था कि भाई हो गया आपका, आप यहाँ पे नाम और अपने फादर्स नेम, रोल नंबर्स और ये लिख जाओ कि भाई हम आए हुए थे और ऐसे ऐसे हमारे साथ ये मैच नहीं हो पा रहा है, इस तरह के कुछ उसने लिखवाया था। तो फिर हमारा रिजल्ट्स आ गया था, ठीक है। जैसे अब की बार जो ये आर एल वी वालों का जो अब डिक्लेयर किया गया है, अब लिस्ट लगी थी आपकी ओ एम आर सीट आने से पहले, वो वही कैंडिडेट्स थे, लेकिन उनका इतना ज़्यादा लेट क्यों था, क्योंकि कई कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं भाई जॉब करते हैं, टाइम पर नहीं पहुंच पाए, यानी कि आपका रिजल्ट्स ज़रूर डिक्लेयर किया जाएगा। और हाँ, रही ये बात कि भाई कहीं मैम वैकेंसी निकल जाए और हमारा रिजल्ट्स ना शो ना निक आए तब तक, जी नहीं, तो आपका बोर्ड वाले आपका लिख कर दे देते हैं और वो वहाँ पे चल जाता है। क्योंकि जब उस टाइम पे एस के टी संस्कृत की पोस्ट निकली हुई थी तो संस्कृत वाले जो भी कैंडिडेट्स थे उनका सबसे पहले बायोमेट्रिक्स किया गया था। सॉरी, उनका सबसे पहले बायोमेट्रिक्स किया गया था और जिनका बायोमेट्रिक्स नहीं हो पाया था तो उनका रिजल्ट जो है हैंड रिटर्न पर लिख कर दे दिया था कि भाई ये कैंडिडेट्स पास हैं और ये आगे एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। और बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन अगर आपका सही हो जाता है तो कोई मैसेज आता है या नहीं आता। देखो हमारे पास तो आया नहीं था, ना ही एक दो कैंडिडेट से हमने बात की है, उनके पास भी नहीं आया है, लेकिन उनकी ये कह रहे थे कि बायोमेट्रिक मैम जाते ही कईयों की तो हो गई, जिनकी हो जाती है उनकी जाते ही एक दो बार में ही हो जाती है, लेकिन जिनकी नहीं हो पाती उनकी कई कई बार भी यूज़ करने करने के बाद नहीं हो पा रही है। तो कोई मैसेज वगैरह नहीं आता, सिर्फ आपका रिजल्ट आएगा तब पता चल जाएगा। जिसका भी रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा, यानी कि उनकी बायोमेट्रिक सही हो पाई है, और जिनका आर एल वी होगा उनका यानी कि आगे फिर उनको बुलाया जाएगा, उनका रिजल्ट्स फिर दोबारा आएगा। तो घबराने की बात नहीं है, ये तो है कि भाई टाइम लगेगा, चक्कर लगाने पड़ेंगे, बट आपका रिजल्ट्स जो है आ जाएगा। और जो जो है फॉर्म भरने, अगर फॉर्म वगैरह निकलते हैं तो उसके लिए भी वो कोई ना कोई आपको सॉल्यूशन ज़रूर देंगे। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। Thank you.